आज हेमंत सरकार के लिए अहम दिन है। Jharkhand विधानसभा का आज विशेष सत्र आहूत किया गया है। विधानसभा में हेमंत सरकार विश्वास मत हासिल करेगी। कैबिनेट का भी विस्तार होगा। हेमंत सरकार विश्वास मत हासिल करेगी। इससे पहले बैठकों का दौर देखने को मिला। पक्ष और विपक्ष दोनों ओर से खूब चर्चाएं हुई, मंथन हुआ और आज विश्वास मत से पहले जो रणनीतियां बनी हैं उस पर कितना अमल आज करती है दोनों ही दोनों ही दल, चाहे वो हम अपोजिशन की बात करें या फिर सत्ता पक्ष की बात करें, दोनों ही ओर से क्या कुछ आज देखने को मिलता है विधानसभा के पटल पर, ये देखने वाली बात होगी। विशेष सत्र आहूत किया गया है। कुछ दिनों पहले ही hemant soren ने Jharkhand के तीसरे मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ ग्रहण किया और उसके बाद एक सप्ताह के अंदर राज्यपाल ने निर्देशित किया था कि आप फ्लोर टेस्ट पास कराएं विधानसभा में और उसके बाद अपनी सरकार को मजबूत करें। तो इसी कड़ी में आज बेहद अहम दिन हेमंत सरकार के लिए। आज विश्वास मत हेमंत सरकार विधानसभा में हासिल करेगी। इसके अलावा कैबिनेट का जो विस्तार होगा उस पर भी नजरें टिकी रहेंगी। तो हेमंत सरकार के लिए आज का दिन बेहद अहम है। हेमंत सरकार आज विधानसभा में विश्वास मत हासिल करेगी। विधानसभा का विशेष सत्र आज बुलाया गया है, विशेष सत्र आहूत किया गया है और ये विधानसभा के पटल पर देखना होगा आज किस तरीके से हेमंत सरकार 3.0 आज विश्वास मत हासिल करती है, विश्वास मत जुटाती है आज विधानसभा के पटल पर। नजरें इस पर बनी रहेंगी। इससे पहले बैठकों का दौर दिखा है, चाहे पक्ष की बात करें या फिर विपक्ष की बात करें, दोनों ही ओर से अपनी अपनी रणनीतियां आज के विशेष सत्र के लिए तय की गई हैं और इन रणनीतियों पर कैसे खरा उतरती हैं दोनों ही आ, दोनों ही जो खेमा है वो कैसे खरा उतरता है, ये देखना बेहद दिलचस्प होगा। तो विधानसभा का विशेष सत्र आहूत किया गया है और हेमंत सरकार के लिए आज का दिन कह सकते हैं कि बेहद अहम है। कैबिनेट का भी आज विस्तार होना है। आ, कौन से नए चेहरे कैबिनेट में आते हैं ये भी देखना दिलचस्प होगा, इस पर भी नजरें बनी रहेंगी। हेमंत सरकार आज विश्वास मत हासिल करेगी और बेहद अहम ये देखना होगा कि जो रणनीतियां बनी हैं, क्या वो रणनीतियां विधानसभा के आज पटल पे दोनों ही खेमों की ओर से इंप्लीमेंट होता है या फिर सत्ता पक्ष जो है वो बेहतर तरीके से इस पूरे फ्लोर टेस्ट की जो प्रक्रिया है उसको पूरा करता है।
और अधिक जानकारी के साथ हमारे साथ हमारे ब्यूरो चीफ मदन फोन लाइन पर जुड़े हुए हैं, उनका रुख कर लेते हैं। मदन, आज का दिन बेहद अहम है, हेमंत सरकार के लिए विश्वास मत आज हासिल करना है हेमंत सरकार को। इसके अलावा मदन, कैबिनेट का भी विस्तार आज होगा, उस पर भी निगाहें टिकी रहेंगी। मदन।
आ, बिल्कुल, देखिए आज दोनों ही महत्वपूर्ण चीजें जो है होने वाली है। दरअसल कल देर रात तक जो है इस पर मंथन हुआ है, मुख्यमंत्री आवास में सत्ता पक्ष के विधायक जुटे हुए थे और पूरी तरह से रणनीति बनाई गई है कि किस तरह से बहुमत हासिल करनी है। दरअसल व्हिप व्हिप भी जारी किया गया है jmm की तरफ से, तमाम विधायकों को विधान विधानसभा में वोट के लिए जो है मौजूद रहना है। तो हालांकि तस्वीर पिछले बार से इस बार थोड़ी बदली हुई है। पिछले बार एक बस में सवार करके सभी विधायकों को लाया गया था, लेकिन इस बार सभी अपने अपने गाड़ियों से ही आएंगे। तो एक तरह से आश्वस्त दिख रही है हेमंत सरकार, जो उनको विश्वास मत हासिल करने में कोई परेशानी नहीं है। हालांकि इस विशेष सत्र को लेकर के bjp के तरफ से भी बैठक की गई थी, तो हम ये कह सकते हैं कि पूरी तरह से दोनों पक्ष जो है इसके लिए तैयार है। अब देखना होगा कि हेमंत सोरेन की सरकार में कैबिनेट में कौन-कौन जो है वो शामिल होते हैं, क्योंकि आज ही तीन बजे राजभवन में जो है कैबिनेट विस्तार को लेकर के भी कार्यक्रम आयोजित है। तो ऐसे में कौन-कौन चेहरे कैबिनेट में शामिल होते हैं, इसके लिए इंतजार करना होगा।
चलिए, तो कैबिनेट में किन किन चेहरों को नजर मिलती है इस पर भी नजर बनी रहेगी, लेकिन उससे पहले विधानसभा के पटल पर आज हेमंत सरकार जो है विश्वास मत हासिल करेगी। बहुत बहुत धन्यवाद मदन हमारे साथ जुड़ने के लिए और पूरी जानकारी के लिए। तो आज हेमंत सोरेन सरकार के लिए बेहद अहम दिन है। विधानसभा के फ्लोर पर आज जो है विश्वास मत सरकार हासिल करेगी और उसके बाद कैबिनेट विस्तार का जो कार्यक्रम है तीन बजे से राजभवन में, उस पर भी निगाहें टिकी रहेंगी। और देखिए, उस पर निगाहें इसलिए टिकी रहेंगी क्योंकि कोई कुछ नए चेहरों को इस बार हेमंत के थ्री पॉइंट ज़ीरो कार्यकाल में जो है जगह मिल सकती है, तो इसलिए भी उस पर नजरें जो हैं वो टिकी रहेंगी। लेकिन फिलहाल जो सारी निगाहें हैं वो विधानसभा पर, विधानसभा के इस विशेष सत्र पर टिकी रहेंगी, जहां हेमंत सरकार जो है विश्वास मत हासिल करेगी।
नए अनुभव, जोश और उमंग का बेजोड़ संगम है छोटा नागपुर वाटर किंगडम। यहाँ आपको पुल पार्टी से लेकर वाटर वेब का होगा एकदम नया अनुभव। सबसे ज्यादा स्लाइड वाला राज्य का पहला वाटर पार्क का नाम है छोटा नागपुर वाटर किंगडम। तो परिवार के साथ आए रातू फन कैसल के पास स्थित छोटा नागपुर वाटर किंगडम।
एमिटी यूनिवर्सिटी का पटना और रांची कैंपस पिछले कई सालों से लगातार शिक्षा के क्षेत्र में अनमैच्ड एक्सीलेंस प्रदान कर रही है। यूनिवर्सिटी रिसर्च और इनोवेशन और के कल्चर को बढ़ावा देती है और यही कारण है कि यहाँ के शिक्षकों और छात्रों ने मिलकर अब तक 1000 से ज्यादा रिसर्च पेपर और 100 से ज्यादा पेटेंट फाइल किए हैं। 26 से अधिक पेटेंट पब्लिश्ड हुए हैं और 3 पेटेंट ग्रांट भी हो चुके हैं। और यही नहीं, यहाँ के फैकल्टीज और स्टूडेंट्स 100 से अधिक किताबें पब्लिश भी कर चुके हैं। यूनिवर्सिटी के दोनों ही कैंपस में स्टूडेंट्स को कॉर्पोरेट प्लेसमेंट प्रोसेस को क्रैक करने के लिए ट्रेनिंग दी जाती है और इसलिए एमिटी यूनिवर्सिटी अपनी स्थापना से ही देश विदेश के कई जानी मानी मल्टीनेशनल कंपनीज जैसे अमेजॉन, एक्सेंचर, जेपी मॉर्गन और JPT, TCS, Wipro, ITC, Federal Bank, Hindustan Unilever जैसे 180 रेप्यूटेड कंपनीज के लिए रिक्रूटमेंट की प्रेफर्ड चॉइस बन गया है। यही वजह है कि आयुष कुमार को जेपीटी कंपनी लिमिटेड में 24 लाख, जान निशार अख्तर को अमेजॉन से 30 लाख और देव नरूला को ह्यूमन होल्डिंग कंपनी लिमिटेड से 44 लाख पचास हजार का पैकेज मिला है। वहीं सुमन गुप्ता को पालो ऑल्टो में मिले 47 लाख के हाईएस्ट पैकेजेस से यूनिवर्सिटी ने Bihar और Jharkhand में एक नया रिकॉर्ड कायम किया है।